ये श्टीकर है इसमें गमिंग होती है इसको पकड़के आप हलक ऐसा आगे की तरब खेचेंगे और यहां से सीखो ऐसा जो काम आए बिल्कुल फ्री बिट्टू सर से जहिन दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप कि आप सब ठीक होंगे दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं ओपो ए 53 में फोल्डर डालना यह डिस्प्ले डालना आप खुद से डाल सकते हैं अगर आप में पार लिपेरिंग शोफर कर रहे हैं बिगिनर्स हैं उनके लिए बहुत काम की वीडियो हैं दोस्तों कि वीडियो को लाश्ट तक दीखी गए तब आपकी समझ में आ जाएगा फोल्डर किस तरीके से डाला जाता है कैसे हमें डिस्प्ले चेंज करनी होती है यह ओपो ए 53 है सबसे प्लेस का बैक कवर निकलेगा दोस्तों अब इसका बैक कवर हमने खोल लिया दोस्तों अब इसके इसक्रू खोल लिए जितने भी हैं जिस दुकान पर आप दिखा रहे हैं हो सकता वह आप की तरह काम भी ने कर पाए जो आप वीडियो देखका कर पाऊगे कि निकालने के लिए तुरसरी सबसे पहले आप बैटरिय का फाथ também करें उससे पहले बैटर नहीं निकाले बैटरी का प्ता कर आप और यहां पर यहां पर यह कुछ टेप लगा रख़्िक दूसरे दुकान वाले ने ही लगा रखिए पहले इसको आप आ लेगे सब कुछ ठीक है यह इसका पानी में गया था सेट यह पानी के निशान है पानी के वाज़े से यह फोल्डर ख़राब हो कोई नहीं दोस्तों करते हैं इसको चेंज करते हूं अब दोस्तों यह फिफ्टी त्री जो मोडल नंबर इसका आप फोल्डर ओनलाइन पर्चेस कर सकते हैं ओफ लाइन में भी जाके ले सकते हैं इसको लगा करें आप क्या करोगे इसको एक वाद टेंपरेरी आप चेक कर लेंगे लगाने से पहले इसको टेंपरेरी लगा के FREMAarc, में ह grateful आएंट को आप दबा के रखेंगे उसके आइकन को ले जाते रहें पूरे फोल्डर पर नहीं छूट रहा है तो यह एकदम के फोल्डर आपका ठीक है बिंदास आप चिपका सकते हैं इसको बिंदास इसको पेश्ट कर सकते हैं बैटरी डाउन ने इसकी चार्जर सतर में ने हटा दिया अब सबसे पहले आप क्या करेंगे स्विच आफ कर लिजिए इसको बैटरी का पत्ता रिमूब कर दीजिए कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों जब हम फोल्डर लगाते हैं लगाने से पहले यह अकसर दुकान वाले गल्ती करते हैं कि यह इस्टीकर बगर नहीं आठाते हैं जिसकी वेज़से कस्टुमर को बहुत सारी प्रोलम को सामना करना इसलिए भी मेरे पास आया दुकान उसने छोड़ी अपने पहले वाली यह देखो यह पुरानी पन्नी इसकी अभी तक इस पर लगी हुई है तो यह पन्नी हटानी होती है भाई कैमरे की किलेटी जबी तो आएगी है तो निले निला निला फोटो आ रहा होगा कस्टुमर का इसलिए दोस्तों कहता हूँ कि आप खुद से सीख जाओगे खुद से जो लगा दोगे वह भी लगा पाएगा दुकान वाले अब यह इस्टिकर आपको अटाना दोस्तों अब कुछ नहीं लगी रहनी चीज़ पर आप अटा दीजिए बस इसको अब यह इस्टिकर है इसमें गमिंग होती है इसको पकड़के आप हलका सा आगे की तरफ खेचेंगे और यहां मैंने बताया आपको फैवी बॉंड भी ले सकते हैं अगर आपके पास यह नहीं है तो है तो अच्छी बात है कि अच्छी बात है कि अच्छी में कोई मशीन की ज़रूद में पढ़ती दोस्तों कि दिमाग का वहम है कि कोई स्पेशली काम करता मोबाल रिपर वादा इसमें ऐसा कुछ नहीं है आप भी कर सकते हो इजी तरीके से फिर उसके बाद यह कनेक्टर आप इस पर लगा दीजिए वह दिस्प्ले कनेक्टर डिस्प्ले में अपने आप ही लगेगा इस तरीके से ब्याटरी को रग देने इसके ओपर हो गया हमारा काम इतना फुल्डर का रेट भी आपको बताऊंगा भी वीडियो में बने रहना बस एक दो मिनट में आपको फोल्डर का रेट भी पता चल मैं तो आपको सर्जिस्स करूँ आप खुद से ही रिपेर कर लीजी ज्यादा तो आपको सर्जिस्स करूँ ज्यादा है ते ही दो stok?